नमस्कार दोस्तों, आपका अपने channel baby care with fun में आपका स्वागत है। तो डियर पेरेंट्स, ये तो हम सभी जानते हैं कि छोटे बच्चों के लिए मालिश कितनी ज़रूरी होती है। मालिश के कई सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे मालिश बच्चे की हड्डियों को मजबूत करती है, बच्चे की बॉडी को स्ट्रोंग बनाती है। मालिश करने से बच्चे को नींद बहुत अच्छी आती है, लेकिन अगर मालिश सही तेल से की जाती है तो इसका असर दोगुना हो जाता है। तो डियर पेरेंट्स, आज की हम इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे को कौन से तेल से मालिश करें। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। वीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं कि सर्दियों में बच्चे की किस तेल से मालिश करें। पहला है बादाम रोगन, ये बच्चे के शरीर में गर्मी पहुंचाने का काम करता है। दूसरा है ऑलिव oil, इस तेल का इस्तेमाल करके बच्चे के शरीर में गर्मी तो पहुंचती ही है, ये सर्दियों के मौसम का सबसे बेस्ट तेल है। अगर आपका Baby एक महीने से छः महीने तक का है तो आप बच्चे की मालिश देसी घी से भी कर सकते हैं। और सर्दियों के मौसम में आप डाबर लाल तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक आयुर्वेदिक तेल है, पर ध्यान रहे कि आपको बच्चे के फेस पर oil नहीं लगाना है। अगर आप बच्चे के फेस पर भी oil लगाएंगे तो बच्चे का रंग डार्क हो जाएगा। दूसरा है कि गर्मियों के मौसम में बच्चे की किस तेल से मालिश करें, तो उसका है कि आप बच्चे की कोकोनट oil से बहुत अच्छे से मालिश कर सकते हैं, क्योंकि इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है। दूसरा है, आप गर्मियों के मौसम में बच्चों की सरसों के तेल से भी आप मालिश कर सकते हैं, क्योंकि सरसों का तेल भी ठंडा होता है। तीसरा है कि बरसात के मौसम में बच्चे की किस तेल से मालिश करनी चाहिए। बरसात के मौसम में आप हिमालय का oil यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही बेस्ट oil है, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये मैंने अपने Baby पर भी ट्राई किया हुआ है। देखिए दोस्तों, अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी हुई है तो आपको तेल घर पर ही बनाना होगा। चलिए बताते हैं कि आपको करना क्या है। आपको सरसों का तेल लेना है, उसमें पाँच से छः लहसुन की कली डालें और एक चम्मच अजवाइन डालें। फिर उसे गैस पर रखकर अच्छे से खोलने दें। खोलने के बाद उसको अच्छे से छान कर शीशी में रख लें या फिर एक बोतल में आप उसे रख सकते हैं। ऐसा करने से बच्चे को जब भी सर्दी और खांसी आपको लगे कि बच्चे को हो रही है, तब आप इस तेल से मालिश करें, क्योंकि लहसुन और अजवाइन काफ़ी गर्म होते हैं और ये बच्चे के शरीर में बहुत ही फ़ायदा पहुंचाएंगे।
इससे बच्चे की हड्डियां तो मजबूत होगी और बच्चा जल्दी ही चलने लगेगा। दूसरा इसका जो असर होगा वो होगा कि आप देखेंगे कि बच्चे की सर्दी और खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो रही है। लेकिन ध्यान रहे, आपको बच्चे की मालिश डेली करनी है। बच्चे को मालिश के बाद एक से डेढ़ घंटा रखने के बाद आपको बच्चे को नहलाना भी है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video. Bye bye.